नमस्का दोस्तों, रीड आईस में आपका स्वागत है संस्थान पर व्याख्यान के इस तीसरी कड़ी में हम लोग आज चर्चा करेंगे एने चारसी पर यानि नैशनल हुमेन राइट्स कमिशन पर राष्ट्री बार्माधिकार आयोग पर सबसे पहले हम लोग इसके स्ट्रक्चर और फंक्शन्स पर बात्सित करेंगे इस संस्था के गठन की प्रक्रिया जो है 1993 में प्रारम हुई 27 सितंबर 1993 को सबसे पहले आध्यादेश जारी करके आप जानते हैं कि आध्यादेश भारत के राष्ट्रपती अनुछेद 123 के तहत चारी कर सकते हैं और इस आध्यादेश के माध्यम से इसका गठन सबसे पहले हुआ उसके बाद 18 दिसंबर 1993 को एक मानवा दिकार कर विध्याइक पारित हुआ आठ जन्वरी 1994 को उसे राष्ट्रपती का स्ताक्षर करके उससे प्रारम किया गया तो इस तरीके से हमारे पास एक संस्था है जिसका नाम है नहीं है यह कारिकारी संस्था नहीं है प्रारम्भिक परिक्षा में आए तो आप टिक करें यह एक संविधिक संस्था इस टैचूटरी बाड़ी है इसको जो गठन है उसमें कौन-कौन कैसे होता है इसको जानने से पहले हम लोग देखें इसके कितने मेंबर होते हैं इसके एक अध्यर्च होते हैं और आठ सदस इसमें होते हैं जो नेशनल हुमन राइट्स कमिशन के अध्यर्च होते हैं वे एक स्चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और आट सदस्यों मेंसे चार सदस्य हम लोग पदेन सदस्य लेते हैं, अर्थात पदेन सदस्य कतात पर होता है कि वो कोई और काम कर रहे होंगे, और अडिसनल चार्ज उनको दिया गया होगा, जैनि उनके लिए कोई उलिजबिलिटी या नियुक्ति की हम कोई बात नहीं करत अध्यक्ष को एक पदेन सदस्ता दी गई है अनुसुचित जनजाती आयोग के अध्यक्ष को भी पदेन सदस्ता दी गई है और महिला आयोग जो राष्ट्री महिला आयोग है उसकी जो अध्यक्षा है वो भी पदेन सदस्य है और जो अलपसंख्यक आयोग है उसके भी अध् इसकारी हमने रखा है इसमें दो न्यायविद्ध होते हैं अर्थात न्यायधीस होते हैं और उनमें से एक कोई सरवच न्यायले का न्यायधीस हो या रह चुका हो और एक दूसरा व्यक्ति जो किसी भी उच न्यायले का मुख न्यायधीस हो या रह चुका हो इस तरह से दो न मानवा धिकार के विशयों का अनुभाव हो तो इसमें जाधतर हम लोग IPS अधिकारियों को हम लोग लेते हैं जो पुलीसिंग के दौर में मानवा धिकार के विशयों से रूब अरू होते हैं जाधतर ऐसा देखा गया बहुत सारे CBA डारेक्टर यहां पे इस काटेग्री में में मेंबर्स के रूप में लिये गए हैं तो इस तरह से इनके आठ सदस्य होते हैं इनके जो नियुक्ति होती है वह रास्टपती के द्वारा अडर हीज हैंड एंड सील अर्थात उनके खुद के हस्ताक्षर और मोहर लगा करके होती है जब भी रास्पती ये इस तरह से जहां पर लिखा जाता है कि उनके खुद के हस्ताक्षा और मुहर ये गरिमा को दिखाता है कि ये एक महत्पुन पध है इसके सदस्यों को रास्पती जी भी तवज्यों देते हैं और वो उनको चुनेंगे जो प्रधान मंत्री जी के नत्रत्य में एक समेती होगी जो नाम रेक्मेंट करेगे उनको चुनेंगे तो प्रधान मंत्री के नेत्रत्यु में जो समेती होती है उसमें ग्रेह मंत्री, लोकसभा और राजसभा के विपक्ष के नेता भी उसमें होते हैं और लोकसभा के अध्यच राजसभा के उपसभापती उसमें सदस्य कुरूप में होते हैं अध्यान रहे कि राजी सभाग के सभापती नहीं होते क्योंकि वो उपराष्टपती हो जाएंगे और वो और अडर अप्रिसिदेंस में प्रधान मंत्री से उपर दर्जे के आते हैं तो ऐसा कैसे संभव है कि किसी आयोग में अध्यक्ष निनिचले इस्तर का हो और उच इस्तर का व्यक्ति सदस्य हो इसलिए याद रखने में इस विसाइक को हमेशा ध्यान में रखा जाना चाहिए तो ऐसी एक समीती इसका रेक्मेंट करती है जिन लोगों के लिए उनका चैन National Human Rights Commission के मेंबरान के रूप में होता है अभी हम लोग जानेंगे National Human Rights Commission की भूमिका क्या है तो कुछ भूमिका बिलकुल पॉइंट फॉर्म में ध्यान रखें पॉइंट नमबर वन जो भी स्वतर संग्यान से जो भी आरोप लगाए जाते हैं या कोई आवेदन करता है जाच क दूसरा राज्यों के दौरे करके जेलों में कहीं मानवा धिकार का उलंगन हो रहा है या इसकी जाच एनेच आरसी की द्वरा की जाती है या ध्यान रहे कि जेल जो है वह राज्यसूची कभी से है और इसलिए इसकी पुर्व सूचना एनेच आरसी की तरफ से राज्य सरका को दी जाती है तीसरा यदि कोई अपराधिक संगठन या अलगाओवादी या नकसलवादी संगठनों से अगर कोई चुनोती है तो उसकी भी जांच एने चारसी के द्वारा की जाती है को अंतराश्टी संबंधों में अगर हमने को ऐसा टाइप किया है जिसके इंप्लिकेशन ऐसे हैं जो एने चारसी को जांच करनी क्या हो सकता हो अर्थात कहीं उससे उस उन्तराश्टी संबंध के उस जो गठ जोड के लिए हमने कोई टाइप किया है या कोई प्रोटोकॉल हमने साइन किया है उसके किरियानवेन के वज़े से एने चारसी असारी भारत में मानवा अधिकार का समझ बढ़े इसका प्रचार प्रसार करना एकेडमिक्स में लोग चुने इसके लिए भी वो काम करती है तो जैसे यूजीसी को फंड करती है जो लोग भी जे एरेफ करेंगे जो हुमन राइट्स के सब्जेक्ट को जो मास्टर डिग्री होंग एने चारसी ये भी ध्यान देती है कि मानवा अधिकार के विशेप कोई संग्ठन काम कर रहा हो उस ब्यवसाएं को भी लोग चुने यानि मानवा अधिकार का समझ बढ़े इसके लिए वो काम करती है एंजियो जिवल समाज और प्रेशर ग्रूप उनकी भूमिका को बढ़ या कोई ऐसी धाराएं यह नहीं है जो मानवा धिकार कौलंगन करते हैं और अगर हैं तो उसकी वो रिपोर्ट जारी करता है तो यह सारी इनकी भूमिकाएं प्रारमभीक परिचा के स्तर पर इतना तत्त है अब के लिए महतपुर्ण है इनके सदस्यों को कैसे हटाये जाए अब किया जाएगा तो सेम कंडिशन है इसको ध्यान में रखा जाना चाहिए जहां तक मुख्य परिच्छा का विसे है तो उसमें हमें कुछ बिंदूं को ध्यान में रखना चाहिए वो यह कि मुद्दे क्या-क्या हैं और कहां-कहां से प्रस्ट न हो सकते हैं पिछले जब से एक्जाम्चन में चेंजेज हुआ है यानि 2013 के बाद NHRC पर एक बार सवाल मुख परिक्षा में पूछा गया था तो वो मुद्दे हम लोगों को तियार करने हैं अपको मेरास्ता बताता हूं उसका एक तो मुद्द यह है कि नहीं चार्सी जो प्रतिवेदन देता है वो 5-6 साल लेट होता है तो जब लेट प्रतिवेदन देता है तो पार्लेमेंटेरियन को लेट समझ में आता है उन्हें यह जानकारी ही देर से मिलती है कि कहां कहां किस छेतर मानवाधिकार की घटनाएं हो रही है उलंगन की तो नीतियां लेट से बनती है तो एक तो बहुत ज़रूरी है कि एने चार्सी का जो रिपोर्ट है वो टाइमली आए लेकिन यह तब तक नहीं होगा जब तक हम लोग उसे प्रॉपर सेक्रेटरियेट सिस्टम से नहीं जोडेंगे उन्हें प्रयाप्त करमचारी नहीं देंगे उन्हें वेहिकल और तमाम लॉजिस्टिक्स के सुविधाएं अच्छे नहीं देंगे उनके पास डाटा बैंक ब अगले किसी भाग में बात करेंगे उनकी स्थिति भी अच्छी नहीं है आर्थी के स्थिति उनकी अच्छी नहीं है यह विसे हम लोग किसी अगले भाग में करेंगे जब ऐसे चारसी के बाने में बात्चेत हो रही होगी इसके बाद यह ध्यान रखनी लायक है कि जो एने राज्यों में जब विजिट करता है तो जेलों की स्थिति अच्छी नहीं है भारत में मानवाधिकार के उलंगन की घटनाई जेल में बहुत होते हैं चुकि जेल राजसुची कभी सह है और पुर्व सूचना देनी पड़ती है इतने में जेल प्रसासन उसको सुधार लेता है ज़रूरी है कि जेल में इंफ्रस्ट्रक्चर अच्छा हो खास करके महिला जेलों में इस्थितियां बहतर की जाएं और यहां पर नहीं पर जो एंजीओ जो सिवल सुसाइटी हैं जैसे एक्शनेट ऑफ इंडिया वाटरफ्लाई है ना ऐसे संगठनों को ट्रांस्परेंसी माकड़े वो दे पाएं और उसको भी आधार माना जाना चाहिए सिर्फ ने चार से की भरोसे हमें नहीं रहना चाहिए सबसे बड़ा जो विसाय है जिस पर यूपीसी ने सवाल भी पूछा था वो यह कि यूपीसी ने ये पूछा था कि क्या आप ऐसा मानते हैं कि इसमें क कुछ और गनेजेशनल चेंजेज करनी क्या हो सकता है तभी ये सही तरीके से कर पाएगा या बहुत सारे संगठनों से जो लोकनिती के लिए आनुदेश के लिए काम करते हैं उनसे जोड़नी क्या हो सकता है तो इनके अगर हम मेंबर्शिप को देखें तो आठ मेंबर में चार मेंबर आधे सदसन पदेन सदस हैं सी कमिशन, स्ट कमिशन नचल कमिशन पर समानारिटी और वुमिन कमिशन चारो के अध्यार्चीन सदस यो चारो अपने काम में हैं हैं सरी जो लोग इनको रखे हुए दो नया धी से तो नयाइक बामले देख लें और दो जो अगा हो वाले लोग हैं उसमें हम पुलीस सर्विसस के लोग लेते हैं जेनरल अडिनिस्ट्रेशन की यानि आई एस ओफिसर को यूजली इसमें लिया नहीं जाता जो पुब्लिक पॉलिसी वगरे चलाते हैं और यह भ्यान रखने लायक है कि मानवाधिकार के चार भाग होते हैं जो 10 सामाजिक आर्थिक मानवाधिकार के संदर में अगर बात करें तो उसके लिए हम लोग यह कहते हैं कि कल्यान की नीतियां इस प्रकार से चलाई जानी चाहिए जो हर अगली पीढ़ी को उनके जीवन इस्तर को बहतर बनाए तो यह कब होगा एने चार से कब इसको देख करते हैं तो जो संस्थाएं जैसे Central Social Welfare Board, नीति आयोग ऐसे संस्थाएं जो लोग नीतियों को चला रहे हैं उनसे इनको कनेक्ट किया जाए ताकि हमारी जो नीतियां नीतिकत जो चुनोतियां हैं उसमें भी सुधार किया जा सके और उसके तहत जो समाज का सबसे गरीब व बारवी योजना में इंक्लूसिव ग्रोथ को अपने टार्गेट बनाये गया था हम 1950 से ही अपना रिपब्लिक चला रहे हैं और बारवी योजना में यानि 12 से 17 में अगर हमें इंक्लूसिव ग्रोथ के लिए लक्ष बनाना पड़ रहा है तो हमारे लिए बहुत ही चिंता क विशा है और यह सी लिए है क्योंकि जो एजेंसी है जो इन चीजों को देख पाएगी या आलोचना करेगी जो कि आलोचना अपनक्चिंतन लोगतंद के लिए जरूरी है उसमें हमने कोई सिविल एड्मिस्टेटर नहीं रखा या ऐसे संगठनों को नहीं रखा जो पब्ल प्रशासन के स्थिति अच्छी नहीं है कभी हम लोग किसे दूसरे वीडियो में बहुत डिटेल से बात करेंगे यह तो संगठन का अपना सिरीज है तो पुलीसिंग अच्छी नहीं है आप संछेप में जाने बहुत पुराने हथियार यूज करते हैं हेल्थ अच्छा नही है जांच के लाइब अच्छे नहीं है और पुलीस जो है वो हुमन राइट्स के अच्छी वाइलेशन करती है अगर एने चार्सी का रिपोर्ट देखें तो उत्तर प्रदेश पुलीस नंबर वन है जो मानवा अधिकार का उलंगन कर रही है अब ऐसी परिस्तिती में अगर प्रदेश कर निपनेशनल पुलिस कमिशन उसके वाद उनीसन ठावए में पदमना भयया कमेटी उनीसह, जुलिओ रिवेरो कमेटी, टू थाॉजंड में पदमना भयया कमेटी, 2003 में वीयस्मालिमत कमेटी, 2005 में सुली हमने बनाई सुप्रीम कोट ने अपने सुधार के लि तो पुलिस रिफॉर्म के लिए बातें कहता रहता है, उसे ध्यान में नहीं रखा जाएगा, तब तक भारत में मानवा धिकार की स्थिति, अच्छी नहीं हो सकती है, यह ध्यान रखने योग्य है, और भविस में इस पर प्रस्ट नहीं हो सकते हैं, थैंक यू, धन्यवाद, अगले किसी और सा नठन के साथ, फिर हम लोग किसी अगले वीडियो में मिलेंगे, थैंक यू.